ओके बेटा, लास्ट में हम लोगों ने कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ में लास्ट में कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ देखी थी, उसके बाद हम लोगों ने van't hoff factor देखा था और van't hoff factor के बारे में रीज़न भी देखा था। अब उसके सिर्फ हम लोगों को फॉर्मूलाज देखने हैं, बस जो भी हम लोगों ने कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ देखी है उस वही फॉर्मूला में हम लोग van't hoff factor को यूज़ करेंगे तो हम लोगों को van't hoff factor के फॉर्मूला जो है वो फॉर्मूला मिल जाएगी। बस वो फॉर्मूला है उसको रिवाइज करना है बेटा, और कुछ नया नहीं करना है। लाइक देखो delta T B observe is equal to क्या होता है, आई, आई लगा दिया, आई मतलब क्या है, van't Hoff factor, delta T B calculated. So अब सेकंड देखो फार्मूला डेल्टा टी बी तो is equal to I into M K B, ये भी हम लोगों ने फार्मूला देखी थी। So delta T B is equal to I into K B into M. जैसे हम लोगों ने ये फार्मूला देखी थी as it is delta T B है तो बी की जगह पे एफ आएगा तो यही फार्मूला मिलेगी हम लोगों को। Delta T F is equal to क्या होगा, I into K F into M, yes और नो, यस और नो, यही होगा। Delta T F is equal to I into K F into M. चलो नेक्स्ट देखा था हम लोगों ने pi, pi is equal to क्या है भाई हमारे पास, pi is equal to C R T था बेटा, तो क्या होगा pi is equal to I into C R T. As it is Raoult's law में देखा था, आर एल वी पी में देखा था, लोअरिंग वेपर प्रेशर वाला, relative lowering vapour pressure R L V P, तो ये फर्स्ट कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज थी उसमें भी देखा था। R L V P is equal to क्या है, P A naught minus P T upon P A naught is equal to क्या देखा था, I into X B, X B देखा था, यस और नो, तो यही फॉर्मूला है। एक्स बी की जगह पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, I into N B upon N A, तो वही मिल जाएगा हम लोगों को, ठीक है। तो ऐसे हम लोग मतलब क्या होता है, ये जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला एज इट इज जो फंक्शनल ग्रुप वाल, सॉरी जो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज वाली जो भी फॉर्मूला है, यही फॉर्मूला का हम लोग यूज़ कर सकते हैं। समझ में आ रहा है बेटा, समझ में आ रहा है, एवरीवन अंडरस्टैंड। बस वही formula as it is same यहाँ, सेम यहाँ पे यूज़ करना है, बस सिर्फ और van't hoff factor को साथ में लगाना है, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगी बेटा, रिवाइज हो जाएगी और यही फॉर्मूला हम लोगों को मिल जाएगी। ओके, नेक्स्ट उसके बाद देखते हैं कि हम लोगों ने कल देखा था सोल्यूट जो है मॉलिक्यूल्स के जो भी पार्टिकल्स है, सॉरी पार्टिकल जो है वो एसोसिएट होते हैं या तो डिसोसिएट होते हैं, मतलब एक में से दो हो जाते हैं, दो में से एक हो सकते हैं। अगर एसोसिएट है तो क्या होगा, दो मॉलिक्यूल्स हम लोगों ने सपोज पार्टिकल्स देखो सॉल्यूशन में अगर हम लोगों ने दो पार्टिकल्स ऐड किए, कितने पार्टिकल्स ऐड किए बेटा, दो, तो दोनों जुड़ के कितने मिलेंगे हम लोगों को? यहाँ पे ओनली वन पार्टिकल्स मिलेगा। This is called association. तो हम लोग यहाँ पे फर्स्ट केस देख रहे हैं association of solute molecules. Like देखो उसमें पॉलीमराइजेशन जैसा काम होता है। देखो अगर एन ए पार्टिकल्स हम लोगों ने ऐड किए तो उसके जो उसमें से मैंने देखा ना यहाँ पे तो एन पार्टिकल्स ऐड किए, लेकिन यहाँ पे कितने मिल रहे हैं? एक ही मिल रहा है तो क्या मिल रहा है? एक ए जैसे कितने बहुत सारे पार्टिकल्स ए जैसे ही मिलेगी, यानी ये ए एन पार्टिकल्स मिलेंगे। समझ में आ रहा है? एन ए लिए यहाँ पे थाउजेंड पार्टिकल्स लिए, बट यहाँ पे वन जैसे ही सब मिल रहे हैं, ठीक है। तो ए एन पार्टिकल्स मिल रहे हैं। देखो यानी N I is equal to क्या है, इनिशियल कितने थे एक, तो फिर कितने मिल रहे हैं हम लोगों को A N particle zero, N F, N F क्या है, इनिशियल एन एफ फाइनल है। फाइनल में सपोज क्या मिल रहा है, सॉरी जीरो नहीं आएगा बेटा, यहाँ पे सपोज है भाई alpha particles, sorry N A में से ए एन बन रहा है, एन आई देखो फिर से मैं रिवाइज करवाऊँ, एन ए में से ए एन मिल रहा है, एन आई क्या है वन, वन में से क्या मिल रहा है जीरो। अब देखो एन एफ, तो एन एफ क्या है वन माइनस अल्फा, तो वन माइनस अल्फा में से क्या हो रहा है यहाँ पे अल्फा अपॉन एन हो रहा है, तो उसके हिसाब से एन एफ अगर फाइंड करें तो एन एफ की फॉर्मूला क्या होगी, ये तो फाइनल है, दोनों हैं तो दोनों का साथ में कंक्लूजन लेते हैं तो क्या मिलेगा N F is equal to one minus alpha plus alpha upon N. But हम लोगों ने कल देखा था I is equal to क्या होगा, N final upon N initial. So I is equal to क्या फॉर्मूला मिलेगी, one minus alpha plus alpha upon N. तो ये जो फॉर्मूला है वो किसके लिए है, आई, आई ये van't hoff factor I मिल रहा है, बट ये किसके लिए मिल रहा है, जब क्या हो रहा है मॉलिक्यूल्स क्या क्या हो रहा है बेटा, यहाँ पे एसोसिएशन होता है तब जाके ये मिलता है। हाँ, और यहाँ पे देखो N A gives one molecules, so alpha gives molecules, N molecules मिल जाएंगे, और अल्फा क्या हो जाएगा यहाँ पे degree of dissociation. So N I की वैल्यूएशन क्या मिलेगी हम लोगों को, वन मिलेगी। तो ऐसे आई हम लोग फाइंड कर सकते हैं। सपोज देखो यहाँ पे टू ए पार्टिकल्स लिए, मतलब दो लिए तो एक मिला, ए टू मिल गए, एन आई वन है तो जीरो, तो फिर एन एफ क्या होगा वन माइनस वन। क्यों one minus one, one minus one होने का रीज़न क्या है बताओ, चलो चलो बताओ। वन माइनस वन क्योंकि इतने हम इसमें से कम हो रहे हैं ना, तो यहाँ पे ये कितने मिल रहे हैं पॉइंट फाइव, तो क्या होगा N F is equal to one minus one plus point five, तो पॉइंट फाइव मिल जाएगा फाइनल। ओके, तो ऐसे ये मतलब यही एग्जांपल है, एज it is same है। तो ऐसे एसोसिएशन हो जाता है सोल्यूट के मॉलिक्यूल्स के जो सॉल्यूट के जो मोलिक्यूल्स होते हैं, मतलब दो पार्टिकल्स लिए, इन शॉर्ट क्या है एसोसिएशन, दो पार्टिकल्स लिए तो जुड़ के कितने हो जाएगी, एक। अगर एक पार्टिकल्स लिया तो हाफ हो जाएगा, यस और नो, हाफ होगा कि नहीं? तो यहाँ पे देखो फाइनल में हाफ मिल रहा है कि नहीं, समझ में आ रहा है, ऐसे होगा बेटा। तो ये फॉर्मूला याद रखनी है, आई इज इक्वल टू क्या होता है, एसोसिएशन ऑफ सोल्यूट मॉलिक्यूल्स, तो van't Hoff factor I is equal to क्या होता है formula, one minus alpha plus alpha upon N होता है। और एसोसिएशन के इसके एग्जाम्पल देखो तो एग्जाम्पल क्या है, benzoic acid in benzene, benzoic acid मिलता है बेंजीन में, एसिटिक एसिड इन बेंजीन, देखो ये benzoic acid, okay dibenzoic acid लिया हुआ है यहाँ पे सी सिक्स एच फाइव, मतलब जुड़ के एक ही हो जाते हैं। और एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड है तो वो भी बेंजीन में डिजोल्व करते हैं तो वही प्रोसेस हो जाती है। ओके चलो next, carboxylic acids with smaller small molecular weight, so dimerization in vapour state and in a non polar solvent, मतलब नॉन पोलर सॉल्वेंट के एग्जांपल जो होते हैं मोस्ट ऑफ वो क्या हो गए, एसोसिएशन केसेस के एग्जांपल हो जाएगी। तो ऐसे एसोसिएशन होता है बेटा। नेक्स्ट कल देखेंगे हम लोग dissociation of solute molecules. Okay तो समझ में आया बेटा, एवरीवन अंडरस्टैंड एसोसिएशन में क्या होगा। चलो एसोसिएशन में क्या होगा बेटा, दो है तो एक मिलेगा, एक है तो कितना मिलेगा, पॉइंट फाइव मिलेगा। बस इतना ही दिमाग में रखना है और कुछ तो है नहीं भाई। देखो यहाँ पे वन है तो जीरो मिल रहा है, तो वन माइनस अल्फा है तो क्या मिल रहा है, अल्फा अपॉन एन, और एन क्यों लिखाया हुआ है, N A gives to one molecule, so alpha gives to molecules A alpha upon N होगा, so alpha is degree of dissociation. So formula क्या होगी, N F is equal to one minus alpha plus alpha upon N. So I अगर फाइंड किया जाए तो एसोसिएशन सोल्यूट मॉलिक्यूल्स के लिए van't Hoff factor आई की फॉर्मूला लिखो तो फॉर्मूला क्या हो गया, I is equal to one minus alpha plus alpha upon N. तो ऐसे association of solute molecules van't Hoff factor find कर सकते हैं।